Hello, Fire and Ice poem पर भी एमसीक्यू सीरीज़ के तीन ट्यूटोरियल हैं। फर्स्ट ट्यूटोरियल जो CBSE के ऑफिशियल क्वेश्चंस हमें डिफरेंट जगह पे मिलते हैं, उनका सैम्पल क्वेश्चन पेपर है या उनका क्वेश्चन बैंक है, तो वहाँ से इकट्ठा करके पहला ट्यूटोरियल उसी पर है। और दूसरा ट्यूटोरियल में हम कुछ प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस लेते हैं और थर्ड ट्यूटोरियल में जो पोएटिक डिवाइसेज हैं वो स्टडी करते हैं। इस तरह से एमसीक्यू सीरीज़ के ट्यूटोरियल्स पोएम पर बने हुए हैं। और Fire and Ice को अगर आपको समझना है, पोएम को डीप में जाना है, उसके पोएटिक डिवाइसेस समझना है, डिफरेंट कॉनोटेशंस, मीनिंग्स, वो सारी चीज़ें मैंने अपने ढंग से इंजॉय करते हुए मैंने वो वीडियो बनाया। आप जाइए, आप उसका लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप जाके उसको वॉच कर सकते हैं, समझ सकते हैं। कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। हमारे Telegram group जिसका भी डिस्क्रिप्शन आपको वीडियो में मिल जाएगा, ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे भी अपनी बात को रख सकते हैं, मुझसे पर्सनली कनेक्ट हो सकते हैं, उसका भी लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पर Telegram group में, Twitter पे, दो जगह पे मैं रिप्लाई दे देता हूँ और कमेंट बॉक्स में भी। तो आइए ट्यूटोरियल में आगे बढ़ते हैं। लेकिन Fire and Ice poem ऐसी है ना, आप इसको डिफिकल्ट बनाओगे तो समझ में नहीं आएगी, पकड़ में नहीं आएगी, और अगर आप इसे ईजी बनाना चाहते हो तो बहुत अच्छे ढंग से आ सकती है। बस Fire and Ice का लिटरल मीनिंग लीजिए, सिंबॉलिक मीनिंग लीजिए। Fire and Ice का लिटरल मीनिंग ये है कि भाई दुनिया दो तरीके से खत्म हो सकती है, फायर से, आइस से। फायर का मतलब टेम्परेचर बढ़ गया, सोलर रेडिएशन की वजह से हम्म, जीवन खत्म होना शुरू हो गया। आइस यानी कि आइस एज आ सकती है और फ्रीजिंग पॉइंट पे टेम्परेचर जा सकता है, दुनिया खत्म हो सकती है। दूसरा इसका सिंबॉलिक मीनिंग लेना कि फायर, फायर मतलब आग, आग वो डिज़ायर की है, पैसन की है। वो पैसन, वो डिज़ायर आउट ऑफ लस्ट हो सकता है, आउट ऑफ लव हो सकता है, आउट ऑफ अफेक्शन होता है। हमें कोई चीज़ पसंद होती है, हम उसको पाने के चक्कर में, हमें डिज़ायर्स कभी ख़त्म नहीं होते। दुनिया में सब लोग अपनी डिज़ायर को पूरा करने में, और फिर इसमें कॉन्फ्लिक्ट होता है, हमारी डिज़ायर आपकी डिज़ायर दोनों में कॉन्फ्लिक्ट होगा तो नुकसान होगा। हेट्रेड, आदमी घृणा करना शुरू कर देता है, कम्युनल हेट्रेड हो, रिलीजन बेस्ड हो, कास्ट बेस्ड हो, रेस बेस्ड हो, ब्लैक एंड वाइट के बीच में हो, मतलब ये सारी चीज़ें आदमी एक दूसरे को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है, है ना। आइस जो है वो हमें नम बनाती है, सुन्न बना देती है, फ्लेक्सिबिलिटी हमारी कम कर देती है। वही इमोशंस पे कि दूसरे लोगों की दुख तकलीफ पीड़ा देखकर हम पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, होने दो। शहर में आप गाड़ी चलाते हुए चले जा रहे हो, बगल में कोई पड़ा हुआ है, तड़प रहा है, आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एक्सीडेंट हो गया, रुकने के बजाय आप गाड़ी लेके भाग गए। It shows the indifference towards fellow beings. उसमें भी जब कोई केयर दूसरी की नहीं करेगा तो भी नुकसान पहुंचने वाला है। वार्मथ ऑफ फीलिंग आपका फायर यानी डिज़ायर में, और कोल्डनेस ऑफ फीलिंग्स, इनडिफरेंस, और थोड़ा सा रीजनिंग, मतलब हम माइंड अप्लाई करते हैं यार कि यहाँ फ़ायदा है कि वहाँ फ़ायदा है, तो सारी चीज़ें आपकी आ जाती हैं आइस में। तो दोनों तरीके से दुनिया ख़त्म हो सकती है। पोएट जो है वो होल्ड करता है, एग्री करता है कि फायर से, फायर डिज़ायर, क्योंकि डिज़ायर ह्यूमन बींग्स का एक नेचुरल इंस्टिंक्टिव बिहेवियर डिसाइड करता है और पोएट कहता है कि मैंने भी उसको एक्सपीरियंस किया है। तो फायर से दुनिया के ख़त्म होने के चांसेस ज़्यादा, पहले उसी से ख़त्म होगी बट आइस से भी ख़त्म हो सकती है, यानी आदमी की इनडिफरेंस से भी ख़त्म हो सकती है जब आदमी आदमी केयर नहीं करेगा। ये मेरा अपना तरीका पोएम का समझाने का है, मैंने जो समझा वो आपको बताया। तो ये पोएम है और इसमें हम पहला क्वेश्चन लेते हैं। पहले सबसे पहले ये choose the correct statement about the given poem. तो इसमें चार स्टेटमेंट देंगे। Fire and ice are images, ये दोनों इमेजेस हैं और ये रीडर्स को विजुलाइज करने में आ, ये तो ऐसा मतलब इसका सेंस ही नहीं निकल रहा। Fire and ice are symbols, ये सिम्बल्स हैं not of natural disaster but of humans ability to create disasters of its own. तो ये जो Fire and Ice है ना, यहाँ पे सिम्बॉलिक मीनिंग है इनका, और सिम्बॉलिक मीनिंग ये है कि ये नेचुरल डिजास्टर्स की बात नहीं कर रहे बल्कि ह्यूमंस एबिलिटी, मनुष्य खुद ही दूसरे मनुष्य को ख़त्म करने में लगा हुआ है, मनुष्य खुद अपनी प्रजाति को और ह्यूमन काइंड को ख़त्म करने में लगा हुआ है। तो humans are responsible for these kind of disasters through the symbolic meanings of fire and ice, that is desire and indifference. कहीं कहीं पे आपको मिलेगा कि जो है जो फायर है वो डिज़ायर को शो करती है और जो आइस है वो हैट्रेड को शो करती है। बट मुझे लगता है कि डिज़ायर में ही सारी चीज़ें आ जाएंगी, आइस में इनडिफरेंस होना ज़रूरी है, कोल्डनेस ऑफ रीजन होना ज़रूरी है, कोल्डनेस ऑफ फीलिंग होना ज़रूरी है। दिल ठंडा है, वार्मथ गायब है, सामने वाला तड़प रहा है, हमको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जैसे कोल्ड ब्लडेड किलिंग जिसको कहते हैं, कोल्ड ब्लडेड मर्डर, वही आदमी कर सकता है जी जिसका हार्ट कोल्ड हो। ये वार्म से रिलेटेड है, एग्रेसिवनेस से रिलेटेड है, है ना। तो इसीलिए इसको पहले होल्ड किया गया कि violence can end the world. और आइस में दुनिया मर रही है, हमको क्या फ़र्क पड़ता है, हमें तो सिर्फ अपना देखना है। Anyway, fire and ice are elements not of nature but man made. तो ऐसा थोड़ी कि Fire and Ice जो है वो मैन मेड है, नो। और उसके बाद fire and ice are agent, they change the thinking of mankind. Mankind के थिंकिंग को चेंज करने कुछ नहीं। This is the best answer. Select the option that correctly classify the connotations. Connotations का मतलब होता है कि जो मीनिंग तो होता ही है, इसके अलावा उसके क्या डिफरेंट डिफरेंट और मीनिंग्स निकल रहे हैं, वो है connotations. Connotations for fire and fire and ice. तो Fire and Ice के डिफरेंट मीनिंग्स यहाँ पे दिए गए हैं, आपको ग्रुप करना है। तो आइए ग्रुपिंग करते हैं। आ, मैं मैं खुद अंदाज़ा बताता हूँ आपको। देखिए, रेज मतलब एंगर, क्रोध, वायलेंस, सब में एग्रेसिवनेस शामिल है। हेट्रेड, आउट ऑफ हेट्रेड भी हम नुकसान पहुंचाते हैं दूसरे को। तो ये तो मुझे लगता है कि ये फायर से रिलेटेड है। इनडिफरेंस मतलब उदासीनता, क्या फ़र्क पड़ता है। ग्रीड, अब चूंकि ग्रीड को हम रख सकते हैं यहाँ पे, इनडिफरेंस के साथ जोड़ सकते हैं कि आदमी लालची होता है, तो लालची में क्या होता है कि वो पैसिव रह के और आ, अपने को सेटिस्फाई करने की कोशिश करता है। तो समथिंग रैशनल इज़ देयर. लेकिन हेट्रेड है, वायलेंस है, रेज है, ये आप बस आवेग में इम्पल्सिव होके आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, बिकॉज यू आर, क्योंकि देखिए पोएम तो बहुत ही हाई लेवल की है, अब आपके स्कूल में आपके सिलेबस में दे दी गई है, तो अब उसे काम चलाऊ भाषा में मुझसे तो नहीं हो सकता कि मोटा मोटा बस हल्का सा समझा दें। आ, मैं डीप में चला जाता हूँ, मेरे चैनल इसीलिए जाना जाता है और आ, कम है but I am satisfied. Violence, indifference, greed. तो देखिए अब यहाँ देखते हैं क्या मिलता है हमको। और थ्री फोर, ये वन है, ये टू है और ये फोर, तो वन टू फोर ये दिया गया है and three and five, three and five, good. तो this should be the answer. इसके बाद है the poem is put across. Put across का मतलब होता है कि मतलब अपने आइडिया को, कोई भी चीज़ आप दुनिया के सामने रखते हो, उन्हें समझाते हो अपनी बात को, this is called put across. तो पोएट इस पोएम के जरिए कौन सी बात को रखना चाहता है? क्या वो हार्ट फेल्ट अपोलॉजी के माफ़ी मांग रहा है? कौन सी माफ़ी मांग रहा है? नो। अर्नेस्ट अपील, कोई अपील कर रहा हो, ऐसा भी नहीं है। वेंजफुल थ्रेट, मतलब कि बदले की कोई धमकी दे रहा हो, ऐसा भी नहीं है। हाँ, एक वार्निंग दे रहा है कि दुनिया ख़त्म हो सकती है और दुनिया ख़त्म होने के पीछे ह्यूमन्स ही होंगे और ह्यूमन्स की डिज़ायर्स जो कभी पूरी नहीं होती उनके चक्कर में वो दूसरों को भी नुकसान पहुंचाता है, कॉन्फ्लिक्ट पैदा होता है जिसकी वजह से उसको गुस्सा भी आता है, उसको घृणा भी होती है उसके अंदर। और दूसरा है कि इनडिफरेंस, मतलब फायर हो गया, दूसरा है कि इनडिफरेंस या कोल्डनेस ऑफ रेजिंग आप कह सकते हैं, तो उसकी वजह से भी दुनिया ख़त्म हो सकती है when we are not careful to others. The तो यहाँ पे ये वाला आंसर होगा। The poet uses the phrasal verb hold with. Hold with का मतलब कि आई एग्री विद देम। तो इसमें से बताया है कि choose the option that does not indicate a valid phrase. ओ देखिए इसमें होल्ड से होल्ड ऑफ बन रहा है, होल्ड बैक बन रहा है, होल्ड ऑन बन रहा है, होल्ड इन टू। तो इसमें से एक है जो फ्रेज नहीं है, आप डिक्शनरी में ढूंढोगे तो नहीं मिलेगा। तो देखिए वो है ये होल्ड इन टू, कोई भी फ्रेज नहीं बनता, वैलिड फ्रेज नहीं है, ज़बरदस्ती यूज़ करो तो बात दूसरी है। Hold back, hold on, hold off से बनता है। देखिए होल्ड अप का मतलब क्या होता है कि भाई कोई चीज़ आप जैसे कोई एक्शन लेने जा रहे हो, कुछ करने जा रहे हो, तो थोड़ी देर टाल देना, होल्ड बैक, होल्ड ऑफ कर देना। होल्ड बैक का मतलब होता है कि भाई आप रोके रख रहे हो और आगे मूव करने से नहीं, move, you are, you have stopped, you are not letting move ahead, आगे बढ़ने से आप रोक रहे हो उसको, होल्ड बैक कर ले रहे हो कि भाई थोड़ी देर के लिए स्टे करो, रुक जाओ। और होल्ड ऑन का मतलब होता है, ये भी मतलब होता है कि बस वहीं पे टिके रहो, स्टे करते रहो और वेट है ना, थोड़ा सा ठहर जाओ। होल्ड ऑन, होल्ड ऑन हम लोग बहुत यूज़ करते हैं इसका। होल्ड इन टू कुछ भी नहीं है इस टाइप का। तो इसका आंसर ये होगा ऑप्शन फोर। इसके बाद है अगला question, Pick the option that is not true about the poet according. अच्छा ये अच्छा है क्वेश्चन, मतलब हमको पढ़ना है और पोएम या पोएट से रिलेटेड कौन सी चीज़ इसमें गलत है। The poet is inclined to believe, मतलब उसे विश्वास करने का मन हो रहा है कि मैं ऐसा विश्वास करूं, उसका झुकाव, इंक्लाइंड को मतलब झुकाव, तो उसका इस तरफ झुकाव है कि world would most likely end with fire. तो ये इसमें दिया गया है, देखिए ना कि I hold with those favour fire. Has heard divided opinions about the way, तो उसने देखा है कि लोग दो प्रकार के विचार रखते हैं कि दुनिया कैसे ख़त्म होगी, ख़त्म होने की संभावना, लाइकलीहुड का मतलब पॉसिबिलिटी, तो वो है इसके अंदर, है ना। पहला वाला है फायर से रिलेटेड, और अगर दो बार दुनिया ख़त्म होनी हो तो वो है आपका आइस, है ना, यहाँ पे दिया गया है। तो ये पूरी पोएम है। एक्स्ट्रा क्वेश्चन मतलब सिक्स्थ है, identify the most likely tone of poem की टोन, पोएम की टोन से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है। तो to say that for destruction ice is also great, तो यहाँ से आपको पोएम की टोन निकालनी है, है ना, कि अगर दुनिया ख़त्म करनी हो तो आइस भी कम नहीं है। आइस का मतलब आदमी का आदमी के प्रति उदासीन होना, इंडिफरेंस रहना, उसको इंडिफरेंस होना फीलिंग का, कि किसी को अगर कोई कष्ट है, तकलीफ़ है, तो हम उसमें इन्वॉल्व ना हो, हमारी सिंपैथी, हमारी एम्पैथी सब खत्म हो चुकी हो, that is coldness of heart. तो ये सरकास्टिक है, मतलब व्यंग है इसके अंदर कि फायर तो अपनी जगह है ना, ये इंडिफरेंस भी कम नहीं है, आइस भी कम नहीं है, दिस इज सरकाज्म इसके अंदर है। इसके बाद जो क्वेश्चन है वो ये है जो सैम्पल क्वेश्चन पेपर 2021-22 का, और एक एडिशनल जो CBSE ने मैटर दिया हुआ है तो उससे मैंने इसे निकाला है। Which option correctly replaces the underline phrase in the given line from fire and ice. Underline phrase का मतलब ये है कि देखिए यहाँ पे अंडरलाइन हु, हुआ नहीं, यहाँ पे ये अंडरलाइन था वैसे होल्ड विथ, तो I hold with those favour fire. तो जो लोग ये मानते हैं कि फायर से दुनिया ख़त्म हो जाएगी, मतलब आदमी अपनी इच्छाएं पूरी करने में uh, दूसरों को नुकसान पहुंच सकता है, कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है, तो वो ख़त्म हो सकता है, दुनिया ख़त्म हो सकती है, तो मैं उससे एग्री करता हूँ। तो होल्ड ऑन मतलब एग्री करना, तो I am as experienced as, यानी मैं hold on, hold with those favour fire का मतलब ये होता है कि मैं उतना ही अनुभवी हूँ जितना वो। Strongly disagree with no no no, have the same opinion as, मेरा भी ऐसा ही विचार है जैसा और लोगों का है फायर को लेके। This is the answer. According the poem Fire and Ice, some people say that the world will end in ice. कुछ तो कहते हैं कि दुनिया आइस से ख़त्म होगी। बिकॉज ह्यूमंस आर, ऐसा क्यों है? क्योंकि ह्यूमंस क्या है, किस वजह से? Greedy for wealth and power, क्या वो पावर को लेके और वेल्थ को लेके लालची है? अब देखिए आप, आ, इलेक्शंस होते हैं ना, या आप सीधा सीधा आप इस, इस पोएम को अगर आपको मिरर करना है, इसका रिफ्लेक्शन देखना है, तो आप न्यूज़पेपर उठाइए ना, और न्यूज़पेपर में आप खुद ही देखिए इतनी सारी इंसिडेंट्स उसके अंदर लिखे रहते हैं। Who are doing? Humans. Nature जो डिजास्टर्स है वो कम आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन इंसिडेंट्स ह्यूमन के द्वारा, out of greed, out of love. पता चला आप किसी से प्रेम करते हैं, ये आपकी डिज़ायर है, आपका पैशन बन गया, सामने वाला आपको लाइक नहीं करता है तो आपने उसको नुकसान पहुंचाना शुरू कर दिया, कॉन्फ्लिक्ट है कि नहीं है। और तीसरा आदमी खड़ा हुआ है, हम्म, अब वो देख रहा है कि वो उसके चेहरे पे एसिड फेंकने जा रहा है, आप जान भी रहे हैं, आप रोक सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, होने दो। This is coldness of heart, this is here ice, इस प्रकार की फीलिंग को। तो greed for wealth and power ऐसा कुछ नहीं, बिकमिंग स्पाइटफुल टुवर्ड्स ईच, एक दूसरे के प्रति घृणित, घृणा, स्पाइटफुल का मतलब आ, दूसरे के प्रति आपके मन में घृणा हो, जलसी हो, ये है। तो वैसे तो आगे देख लेते हैं, passive toward the problem of climate change. Climate change की बात यहाँ, क्योंकि यहाँ पे लिटरल मीनिंग है ही नहीं है, सिंबॉलिक मीनिंग है। Becoming increasingly unconcerned about security, <laughs> देखिए आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट जा रहे हैं तो इनको तुरंत आउट करिए, बचे दो, ठीक है। तो वेल्थ एंड पावर के पीछे आदमी ग्रीड हो जाए, ग्रीडी हो जाए, ये तो है ही, ऐसी बात नहीं है, लेकिन बेस्ट ऑप्शन है ये। क्यों? क्योंकि ग्रीडीनेस, वेल्दी होना, पावर की डिमांड, ये सारी चीज़ें डिज़ायर से ही तो रिलेटेड हैं। तो ये यहाँ तक थे क्वेश्चंस इसमें। और मैं जानता हूँ कि because I have taught in the class, I know कि students are of different minds with different feelings of different natures and with different natural creativity, capability. तो वो तरह तरह के क्वेश्चंस पूछते हैं। कभी क्लास में बच्चे बहुत डीप में पूछने की कोशिश करते हैं। इस पोएम को मैंने क्लास में भी एक्सप्लेन किया हुआ है। Then it goes for two three and four days because I enjoy poetry. क्योंकि पोएट्री और लिटरेचर अगर आपको पढ़ना है तो go deep into, read between the lines, enjoy it. इसीलिए लिटरेचर होती है, वो साइंस की तरह पढ़ने के लिए नहीं होती, वो मैथ से लगाने के लिए नहीं होती। It is a part of our life. Literature, music, sports, these are part of our life. ये हमें जीवन जीने का आनंद देते हैं, साइंस नहीं देती, मैथ नहीं देती। Okay, so ending this tutorial है। Tata, bye bye.